बच्चों का लंच हो या बड़ों का, कहीं घूमने जाना हो, कुछ अच्छा खाना हो या सब्ज़ी बनाने का मन ना हो तो परफेक्ट रेसिपी है ये आपके लिए।
हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। मैं हेमलता स्वागत करती हूँ आपका myfoodmines में। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक बहुत ही बढ़िया रेसिपी जो खाने में बहुत tasty लगती है और बनाने जिसे बहुत ही ईजी है। तो वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए बनाते हैं।
फ्रेंड्स, ये इसे बनाने के लिए मैंने लिया है यहाँ पे आटा। नॉर्मल जो हम रोटी के लिए आटा यूज़ करते हैं गेहूँ का, वही आटा मैंने ये लिया है। और इसको मैं 4 जनों के हिसाब से बना रही हूँ, इसलिए मैंने ये इतना आटा लिया है। आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। अब इसमें डालते हैं थोड़े से मसाले। मसालों में सबसे पहले जीरा पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच चाट मसाला, ऑप्शनल है बिल्कुल। इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच ही चिली फ्लेक्स डाल रही हूँ मैं इसमें। और इसके बाद नमक डालना है आपको अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। और अगर आपको लाल मिर्च डालनी हो या हरी मिर्च डालनी हो तो वो भी आप डाल सकते हैं। और इसी के साथ मैं इसमें डाल रही हूँ आधी चम्मच अजवाइन। हाथों पर रब करके डालेंगे, क्योंकि रब करने से क्या होता है, इसके जो खुशबू है, जो फ्लेवर है वो एकदम बढ़ जाता है। और इसी के साथ में मैं इसमें डाल रही हूँ हरा धनिया। अगर हरा धनिया ना हो तो आप इसके इसमें कसूरी मेथी भी डाल सकते हैं, उसका फ्लेवर भी बहुत ही बढ़िया आता है। और अब हम इसमें डालते हैं जो इसका मेन इंग्रेडिएंट है, जिसके जो इस पूरियों की जान है, वो है हमारी लौकी। दूधी लौकी कहते हैं इसे, अलग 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 जगहों पे इसका अलग अलग नाम है। और अगर कहीं कोई प्रॉब्लम हो, हेल्थ इशू हो, तो डॉक्टर सबसे पहले घिया तोरी खाना ही बताते हैं। तो इसीलिए आज मैं आपके लिए इसी की रेसिपी लेकर आई हूँ। और यहाँ पर मैंने इसको छील लिया है और फिर इसके बाद इसको धोकर इसको हमें ग्रेट करना है। बिल्कुल बारीक बारीक हमें इसे ग्रेट कर कर लेना है। आप जब इसे पूड़ियों में डालेंगे ना तो किसी को पता नहीं लगेगा आपने ghiya ki pooriयाँ बनाई हैं। ये देखिए, बिल्कुल बारीक मैंने इसको ग्रेट कर लिया है। और अब हमें इसे जो हमने आटा लगाकर तैयार करा है, हमें इसमें इसे उसमें डालना है। ये देखिए, मैं इसे डाल देती हूँ और फिर उसके बाद हमें इसे अच्छी तरह से मिक्स करके इसका एक डो लगाकर तैयार करना है। बहुत ही बढ़िया लगती हैं ये पूड़ियाँ खाने में। हमें इसमें अभी पानी नहीं डालना है, पानी हम थोड़ा देर बाद डालेंगे इसमें। पहले हम इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे, क्योंकि जब लौकी नमक के कांटेक्ट में आती है ना तो वो थोड़ा पानी रिलीज़ करती है, इसलिए हमने हमें इस, इसको मिलाकर थोड़ी देर के लिए रखा है और फिर उसके बाद ज़रूरत के अकॉर्डिंग हम इसमें पानी ऐड करेंगे। ये देखिए, बहुत थोड़ा सा पानी मैंने इसमें डाला है और एक टाइट डो लगाकर हमने इसका तैयार कर लिया है। और अब हम इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा तेल या घी, ताकि जो हमारी पूड़ी है वो एकदम क्रिस्पी खस्ता बनकर तैयार हो, इसलिए मैंने इसमें एक चम्मच भर के घी डाल दिया है। और फिर उसको हमें अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। घी को आप बिल्कुल मेल्ट करके लीजिएगा, मतलब जमा हुआ घी ना हो, मेल्ट घी करके ही डालना है अगर आप घी डाल रहे हैं। और तेल भी आप डाल सकते हैं। 10 मिनट के लिए इसको रख देते हैं रेस्ट पर।
दस मिनट हो चुके हैं और हमारा डो देखते हैं हम कैसा है। एकदम बढ़िया स्मूथ डो हमारा बन गया है और ना ही ज़्यादा पतला है ना ही ज़्यादा टाइट है। लेकिन अगर आपका डो टाइट हो जाए ना तो आप उसमें सूखा आटा मिलाकर इसको टाइट कर सकते हैं, वरना फिर पूड़ियाँ नहीं बनेंगी इसके अच्छे से। अब हमें इसकी ना छोटी छोटी लोइयाँ बनानी हैं। तो लोई बनाने के लिए हाथ पर इस तरह से आप पहले तेल लगा लीजिए थोड़ा सा, ताकि जो आटा जो है वो हाथ पर चिपके ना, और फिर छोटी छोटी लोइयाँ बनाकर तैयार कर लीजिए। जिस साइज़ में भी आपको पूड़ी चाहिए आप उस साइज़ की इसको इसमें से लोइयाँ बनाकर तैयार कर लीजिए। इस तरह से हाथों पर गोल गोल घुमा के ये देखिए मैंने एक लोई तैयार कर ली है, बाकी भी मैं इसी तरह से तैयार कर लेती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने लोइयाँ तैयार कर ली हैं। अभी ये आधे डो की लोई तैयार हुई हैं, पूरे डो की मैंने लोई अभी तैयार नहीं करी हैं। अब पहले हम इन्हें फ्राई कर लेते हैं। ये देखिए एक लोई लीजिए, उसको चकले पर रखिए और उसमें थोड़ा सा तेल लगा लीजिए। आप सूखा आटा भी लगा सकते हैं, इससे बेलने में आसानी रहती है और जो पूड़ी है वो चिपकती नहीं है। ये देखिए तेल मैंने लगा लिया है अच्छी तरह से और अब इसको हम बेल लेते हैं। जितना मोटा पतला आप रखना चाहें पूड़ी को आप उतना इसे रख सकते हैं। ये देखिए मैंने पूड़ी को अच्छी तरह से बेल लिया है। चलिए पूड़ी हमारी तैयार हो चुकी है, बाकी पूड़ियाँ हम साथ के साथ बेलते रहेंगे। चलिए इसे फ्राई करते हैं। फ्राई करने के लिए यहाँ पर मैंने तेल गर्म होने के लिए रख दिया था। तेल चेक कर लेते हैं, जो हमने इसमें बॉल डाली छोटी सी वो ऊपर तैर कर आ गई, मतलब तेल हमारा परफेक्ट गर्म है। इसको निकाल लेते हैं यहाँ से और बाकी सारी पूड़ियाँ भी हम इसी तरह से तेल लेंगे, तल लेंगे इस तेल में। ये देखिए मैंने पूरी डाली इसमें और बबल्स आने शुरू हो गए हैं। अब थोड़ी देर में ये पूरी ऊपर फूल कर आ जाएगी और हम इसे दबा दबा कर फुलाएंगे। बिल्कुल ना गोलगप्पे की तरह फूली फूली पूरियाँ बनकर तैयार होती हैं, खाने में बहुत ही tasty लगती हैं। सब्जी बनाने का मन ना हो ना तब के लिए तो बेस्ट ऑप्शन है, क्योंकि सब्जी भी जा रही है पेट में और पूरी भी कुछ tasty भी मिल रहा है खाने के लिए, तो डेफिनेटली एकदम बढ़िया ऑप्शन है ये। ये देखिए इस तरह से ना इसको दबा दबा के हमने फुला लेना है, क्योंकि पूरी जब फूलती है ना तभी वो ज़्यादा tasty लगती है। ये देखिए एकदम फूल चुकी है ना पूरी। इस तरह से दबा दबा के हमने पूरी को एकदम गोलगप्पे की तरह फुला लिया है। अब जब तक ये थोड़ा क्रिस्पी होती है, हम यहाँ पर दूसरी पूरी जो हमने बेल ली है उसे भी हम इसमें डाल देते हैं और इसी तरह से उसको भी हमें दबा दबा के फुलाना है। पूरियों को बनाना बहुत इजी है, बहुत जल्दी बनती हैं ये। पूरियों को सिकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है और ना ही ज़्यादा बेलने में टाइम लगता है। आप इसे इस तरह से सिकने दीजिए और दूसरी पूरी डाल दीजिए। साथ के साथ ना एक दो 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 पूरियाँ करके बनती रहती हैं और इस इस वजह से ना ये बहुत ही जल्दी बनकर तैयार होता है। ये देखिए ये पूरी हमारी अच्छी तरह से सिक चुकी है, इसको हटा लेते हैं और दूसरी पूरी पूरी को भी हम इसी तरह से दबा दबा के सेक लेंगे।
ये देखिए वो हमने हटा ली है और इसको हम दबा दबा के इसी तरह से सेक लेंगे। और दूसरी पूरी को जब ये फूल जाएगी हमारी तब हम इसमें दूसरी पूरी डालेंगे, बिना फूले इसमें दूसरी पूरी नहीं डालिएगा। ये देखिए पूरियाँ मैंने इस तरह से फटाफट फटाफट बनाकर तैयार कर ली हैं। बहुत ही बढ़िया लगती है खाने में। मैं आपको इसे तोड़कर दिखाती हूँ कितनी क्रिस्पी बनकर ये तैयार हुई है अंदर से। ये देखिए बहुत ही बढ़िया लगती है खाने में। जब मैं इसको ऐसे दबाऊंगी ना तो ये आप खुद देखेंगे कि कितनी खस्ता बनकर ये तैयार हुई है। ये देखिए बहुत ही बढ़िया लगती है। आप इसको दही के साथ, अचार के साथ, चाय के साथ या सब्जी के साथ जैसे भी आप खाना चाहें ना आप इसे खा सकते हैं। खाने में बहुत ही बढ़िया लगती है और बनाना आपने देखा ही कितना ईजी है।
वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.